गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एडवाइजरी लॉन्च की है, 14 दिसंबर तक आप बिल्कुल फ्री में अपने आधार कार्ड को अपडेट करा सकते हैं। इसके लिए आपको नियरेस्ट स्टोर जाना होगा जो UIDAI का सेंटर है, या फिर आप घर बैठे ऑनलाइन ही अपने आधार कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट गाइड करूंगा और दोनों ही तरीके बताऊंगा कि किस तरह से आप इसको अप्लाई करेंगे, अपने आधार कार्ड को अपडेट करेंगे। तो दोस्तों मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं TecHelper Husain चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें। साथ ही अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो यहां भी हमको फॉलो कर लें, ऐसी ही ट्रिक्स वगैरह आपको यहां पे मिलती रहेंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि ये इंफॉर्मेशन क्या है। अभी दोस्तों UIDAI की तरफ से ये लॉन्च किया गया है कि 14 दिसंबर तक अगर आप अपना आधार कार्ड अपडेट कराते हैं तो ये बिल्कुल फ्री में होगा, आपसे कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। साथ ही जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसने भी एडवाइजरी लॉन्च की है कि जिन लोगों का आधार कार्ड 10 साल पुराना है या फिर 10 साल पहले उसमें कुछ अपडेट किया गया था लेकिन 10 साल से वो अपडेटेड नहीं है, दोनों ही पर्सन को अपने आधार कार्ड को अपडेट कराना कंपलसरी है। या तो वो 14 दिसंबर से पहले पहले फ्री में करा लें, वरना उनको 14 दिसंबर के बाद पैसे देकर कराना होगा। अब ये किस तरह से कराएंगे आप? अगर आप ऑफलाइन कराना चाहते हैं तो आपको अपना आधार कार्ड और आधार कार्ड के साथ में दो आपको डॉक्यूमेंट्स देने होंगे, एक तो पहचान का, दूसरा एड्रेस का। पहचान में आप अपना वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं और एड्रेस प्रूफ के लिए इलेक्ट्रिक बिल दे सकते हैं तो आप, या फिर राशन कार्ड वगैरह दे सकते हैं। ये सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर आपको UIDAI के सेंटर जाना है और वहां पे आप फ्री में अपने आधार कार्ड को अपडेट करा सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे टॉपिक की कि आप ऑनलाइन इसको कैसे अपडेट कराएंगे। इसके लिए सिंपली आपको आ जाना है अपने लैपटॉप में या मोबाइल में और यहां पे आपको UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। फिर आपको यहां एक ऑप्शन मिलेगा आधार अपडेट का, उस पर आपको क्लिक कर देना है। यहां पर आप अपना आधार नंबर डालिए, नीचे अपना कैप्चा फिल करिए। उसके बाद आपके mobile number पर एक OTP आएगा, वो OTP आप यहां पे फिल कर दीजिए। OTP फिल करने के बाद आप इस डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाएंगे। तो अब सिंपली आपको डॉक्यूमेंट अपडेट पर क्लिक करना है। फिर आपको ड्रॉप लिस्ट में आके अपना पहचान पत्र और एड्रेस प्रूफ के लिए जो भी आपकी स्कैन की हुई कॉपी है वो आप यहां पे अटैच कर देंगे, अपलोड कर देंगे। जब वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा तो यहां पर आपको एक रिक्वेस्ट नंबर मिल जाता है जिसके थ्रू आप अपने आधार कार्ड के अपडेट स्टेटस को चेक कर सकते हैं और इस तरह आप घर बैठे अपने आधार कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। जिन लोगों का 10 साल पुराना आधार कार्ड है या फिर 10 साल से वो अपडेटेड नहीं है, दोनों ही सिचुएशन में इनको अपडेट कराना होगा और जितना जल्दी आप करा लेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर है। ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कंफ्यूजन है, सवाल है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।